हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरी मॉर्निंग की किचन कैसे बिखरी हुई है। अब मैं इसे ढंग से सब जगह पे रख दूंगी। और ये देखिए मैं बर्तन सबको साइड कर ले रही हूँ, जो भी बर्तन हैं अच्छे गंदे जो भी हैं सब सामान सब जगह पे रख ले रही हूँ। ये सब सामान है, राशन है हमारा, और ये सब सब जगह पे रख दे रही हूँ। जो भी पैकेट मैंने फाड़ के जो सामान यूज किया था वो खाली पैकेट जो बचे थे उसको मैं जाके डस्टबिन में डाल देती हूँ। और फिर मैं पहले बर्तन सब धोकर हटा लेती हूँ, क्योंकि पहले बर्तन इसलिए धो लेती हूँ कि मुझे आसानी लगता है। पहले इसे करके हटा लेते हैं, फिर उधर गैस साफ़ करते हैं, जो भी पोंछना होता है तो करते हैं, वैसे ठीक लगता है मुझे। और ये सब मैं बर्तन पहले साफ़ कर लूँ, उसके बाद ये देखिए। और ये तो मेरा डेली का काम है, सभी का काम है। काम ख़त्म करने के बाद गंदे बर्तन हो जाते हैं तो उसे साफ़ करना पड़ता है, और किचन को भी सब साफ़ करना पड़ता है और उसको झाड़ू पोछा करना पड़ता है। और यहाँ मैं कैंची भी धो ले रही हूँ, उससे मिर्ची काटती हूँ तो मतलब और भी कुछ कुछ तो उसमें लग जाता है, इसीलिए कैंची को भी अच्छे तरह से धो लेती हूँ, उसमें जंक भी ना लगे।
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild Could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
यहाँ पे मैं सभी सामान को हटा हटा कर साफ़ कर लेती हूँ कि वहाँ पे धूल नहीं जमे, साफ़ रहे, इसीलिए मैं ये डेली कर लेती हूँ। आसानी भी होता है, नहीं तो वो छोड़ देने पे ना वो गंदे हो जाते हैं, धूल भी जम जाते हैं, तो काफ़ी मेहनत लगते हैं। इसीलिए इसको डेली साफ़ कर लेने से कम भी मेहनत पड़ते हैं और साफ़ भी रहते हैं और अच्छे भी लगते हैं, इसीलिए। और मेरी लगभग Kitchen cleaning हो गई है, अब अभी थोड़ी गैस बाकी है, फिर मैं उसको अभी झटपट कर लूँगी और मेरी काम ख़त्म हो जाएगी। देखिए, और यहाँ पे मैं डेली अपना बेसिन भी साफ़ कर लेती हूँ, ऊपर नीचे सब अच्छे से धो लेती हूँ सर्फ से, कि वहाँ जो भी पानी का गंदा छींटा पड़ा है वो वहाँ पे रह ना जाए, इसीलिए उसको मैं साफ़ कर लेती हूँ कि उसमें नीचे बेसिन में गंदा जमा ना रह जाए, उससे अच्छी नहीं लगती है। इसीलिए मैं रात में भी दिन में भी मैं उसे साफ़ कर लेती हूँ बर्तन धोने के बाद। इससे कम भी गंदे होते हैं और गंदे होते भी नहीं हैं मेरे, क्योंकि मैं तो रोज़ कर लेती हूँ इसीलिए। और अभी भी मैं इसे धो ले रही हूँ।
और इससे मैं पानी से मैं उसे अच्छे से धो लूँगी, हाथ से नहीं हो पाता है ना अच्छे से, इसलिए मैं इस बर्तन से ही अच्छे से पानी मार मार कर उसे मैं धो लूँगी। नहीं तो हाथ से ऐसे पानी से छींटे मारते मारते तो टाइम लगेंगे, इसीलिए मैं बर्तन से ही धो लेती हूँ अच्छे से, और भी पानी से धुल जाए। तो ये देखिए मेरी किचन की क्लीनिंग मैं किस तरह करती हूँ अपने daily routine में। ये सुबह रात का काम है ये मेरा। और मेरे यहाँ भी साफ़ हो ही गई है, थोड़े से मैं इसे और अच्छे से धो लेती हूँ कि इस पे मतलब कुछ भी गंदा ना रह जाए, इसीलिए। ये देखिए, और मैं यहाँ पे जो हैंड वाश रखती हूँ उसे मैं भी पानी से धो लेती हूँ कि साबुन का जो भी छींटा उस पर पड़ जाता है तो वो देखने में ना गंदा लगता है, इसीलिए उसे मैं भी धो लेती हूँ और मतलब साफ रहे, अच्छा लगे, तो साबुन का छींटा ना रहे। और इसे मैं भी धो ले रही हूँ, स्क्रब को भी मैं धो ली कि उसमें कुछ भी जूठा वूठा कुछ साबुन ना रह जाए, इसीलिए अच्छे से मैं धो ली। ये देखिए मेरी हो गई साफ बेसिन। अब मैं उसे भी नल को भी धो ले रही हूँ, जो भी पानी का छींटा होता है साबुन का पड़ जाता है वो उसमें जम जाता है, फिर वो गंदे लगने लगते हैं। इसीलिए ये देखिए, ये देखिए मेरी किचन साफ हो गई है पहले से। देखिए पहले कितनी गंदी लग रही थी, सब सामान इधर उधर बिखरा हुआ था। अब देखिए सब साफ हो गया, बेसिन भी साफ हो गया, अब अच्छे लग रहे हैं। अब ये सब देखिए जगह पे भी सामान मैंने रख दिए हैं और सब अच्छे से साफ कर लिए। अब ये देखने में अच्छे।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप लोग सभी अच्छे होंगे। और ये मेरी छोटी सी ब्लॉग थी किचन क्लीनिंग, और आप लोग को अच्छी लगी होगी तो आप लोग लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन घंटी ज़रूर बजाइएगा। बाय, टेक केयर। फिर मैं मिलूँगी अपने में अगले वीडियो में।